ब्लॉक प्रमुख सामने अधिकारियों को कह रहा है कि अगर काम करना है तो करे, वरना आप ट्रांसफर करवा लें। माफियाओं पर भी बुलडोजर आप लोग चलवा रहे हैं। लोग कहते हैं कि एक जाति बिरादरी को ही टच किया जा रहा है, बहुत लोग हैं लेकिन बाबा का बुलडोजर गाजीपुर में ज़्यादा चल रहा है। गाजीपुर जिले के रेवतीपुर ब्लॉक में इस समय हम मौजूद हैं और हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए अमिताभ राय जी उर्फ में राहुल राय जी हैं। और आज मीटिंग थी और यहाँ पर ग्राम प्रधान और क्षेत्र पंचायत सदस्य के लोग थे। हम जानेंगे भैया बहुत सारे लोग थे, लेकिन पहली बार हमने देखा कि ऐसा सुनने में ये नहीं आया कि ब्लॉक प्रमुख जी ने हमारे यहाँ काम नहीं किया। अब और इसके साथ ही मंच पर मैंने देखा कोई ग्राम के प्रधान थे, थपथपाई गई वहाँ पे टेबल, जैसे लोकसभा और राज्यसभा जैसा वो समय था, लोग हंस भी रहे थे। अब कैसे कर लेते हैं आप, मतलब सबके चेहरे पे मुस्कान थी।
बस ईमानदारी से कार्य करने का प्रयास किया जाता है। सर्वप्रथम मैं आपको आभार व्यक्त व्यक्त करता हूँ। आपने अपने चैनल पे मुझे बस ईमानदारी से कार्य करने का प्रयास किया जाता है कि किस तरीके से जो भी शासन द्वारा धनराशि जनहित के लिए दी जाती है, उसको विकास के कार्यों में किस तरीके से ईमानदारी से लगाया जा सके।
अगर हम पूछें राहुल जी, तो आज नए नए वीडियो जी भी आए थे, आपने कहा एक दो दिन हुआ उनको, और अधिकारी भी वहाँ पे मौजूद थे। गाजीपुर जनपद में पहली बार किसी ने देखा कि एक ब्लॉक प्रमुख सामने अधिकारियों को कह रहा है कि अगर काम करना है तो करे, वरना आप ट्रांसफर करवा लें।
हाँ, असल में आ, हर व्यक्ति का अपना अपना कार्य करने का तरीका होता है। उसी तरह से मेरा भी एक अपना कार्य करने का तरीका है। मेरा ये मानना है कि अगर आप हैं यहाँ पे, अगर आपको कोई दायित्व मिला है तो ईमानदारी से उसका काम कीजिए। अगर आपको लगता है कि नहीं आ, इसमें किसी भी प्रकार की आप द्वारा हिला हवाली की जाएगी या आपको अन्य किसी स्रोतों से, तो हमारे यहाँ ऐसा कुछ नहीं चलने वाला, ना मैं चलने दूँगा। तो अच्छा है कि आप किसी और विकास खंड में या किसी और ग्राम सभा में अपना ट्रांसफ़र स्वयं करा लें।
मन से आपने कहा कि जितने भी गांव हैं, अब दो तीन दो सालों के अंदर हर गांव में एक या दो आपके नाम की आधारशिला जरूर लगेगी।
जब मैं विकास खंड में प्रमुख बन के आया या प्रमुख बनने से पूर्व में जब मैं अपने क्षेत्र में चुनाव प्रचार में था या उस समय लोगों का लोगों के बीच में एक बड़ी नाराज़गी की मैं वजह पाता था कि सारा काम तो इसी ग्राम सभा में हुआ, सारा काम तो इससे पहले के जो भी पूर्व प्रमुख थे, तो लोगों का एक कष्ट था कि जो जहाँ के प्रमुख होते हैं वो उस इलाके के लिए काम करते हैं। तो छियालीस ग्राम सभा के छियालीस ग्राम प्रधान एवं जो नब्बे क्षेत्र पंचायत सहयोग हैं, क्षेत्र पंचायत सदस्य हैं, उनके सहयोग से आज मैं विकास खंड का प्रमुख हूँ। तो मुझे छियालीस गाँव मेरा अपना है और मैं कोशिश ये करता हूँ कि मेरा विकासखंड किस तरीके से विकास की नई सीढ़ियाँ रोज चढ़ता रहे।
अगर अंतिम सवाल राहुल जी हम पूछें, गाजीपुर जनपद यही कह रहा है कि महामहिम उपराज्यपाल गाजीपुर से लोकसभा का चुनाव लड़े। मैं जहाँ भी जाता हूँ ग्राउंड ज़ीरो से लोग यही कहते हैं कि सुशील भाई मनोज सिन्हा जी यहाँ पर आए और चुनाव लड़े। अगर मैं आपसे पूछूँ,
मनोज जी हमारे अभिभावक हैं, मार्गदर्शक हैं और मैं जीवन में हमेशा ईश्वर का शुक्रिया अदा करता हूँ कि हम लोग आदरणीय मनोज जी के संपर्क में हैं, उनका स्नेह हम लोगों को मिलता है। यह हमारे लिए गौरव की बात है कि मनोज जी का स्नेह और आशीर्वाद हम लोगों के साथ रहता है। मैं पार्टी का बहुत छोटा कार्यकर्ता हूँ। मैं इस आ, इस स्थिति में नहीं हूँ कि मैं तय कर पाऊँ या मैं इस पे कोई बात कह सकूँ कि कौन गाजीपुर से लोकसभा का चुनाव लड़ेगा। मनोज जी जहाँ हैं, जैसे हैं, ईश्वर से हम लोग की प्रार्थना है कि वो हमेशा प्रसन्न रहें, हमेशा खुश रहें और जीवन में नित्य ऊंचाइयों पे आगे बढ़ते रहें। बस माँ भगवती से इतनी प्रार्थना है।
राहुल जी नए साल पर आप क्या संदेश देंगे गाजीपुर जनता व पूरी आवाम को?
नए साल पे माँ भगवती माँ कामाख्या से प्रार्थना करूँगा कि नए साल पे गाजीपुर को एक नया सांसद मिले और गाजीपुर की जो विकास की पहिया रुकी है उसको शताब्दी एक्सप्रेस की तरह चलाए। वो ये पाँच साल जो गाजीपुर ने नुकसान, गाजीपुर का नुकसान हुआ है, उसकी भरपाई भी इस पाँच साल के कार्यकाल में करे। मतलब जो भी नया सांसद हो उन्हें दस साल का कार्य इस पाँच साल के कार्यकाल में करना है।
माफियाओं पर भी बुलडोजर आप लोग चलवा रहे हैं। लोग कहते हैं कि एक जाति बिरादरी को ही टच किया जा रहा है, बहुत लोग हैं लेकिन बाबा का बुलडोजर गाजीपुर में ज़्यादा चल रहा है।
मैं ये नहीं कह सकता। मेरा ये कहना है कि इससे पूर्ववत जितनी भी सरकारें थी वो माफियाओं के दम पे ही चलती थी, इसलिए उनके ऊपर कार्रवाई नहीं होती थी। ये पूज्य महाराज जी की सरकार है और पूज्य महाराज जी अमन चैन की व्यवस्था कायम रखना चाहते हैं और किस तरीके से जात धर्म पे लोगों को बांट कर आपसी विवाद कराया जाता था, इन सब चीज़ों का महाराज जी पूरा ध्यान रखते हैं और हर चीज़ का एक अंत होना था। यही वो समय था कि पूज्य महाराज जी के सरकार में इन अपराधियों का अंत हो रहा है।
विकास के रोल मॉडल को प्रस्तुत किया रेवतीपुर से निर्विरोध चुने गए राहुल राय जी और एक सीधी मेरी मुलाकात। बताइएगा मेरा वीडियो कैसा लगा। राहुल जी इतना समय दिया आपने, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।